Welcome students. आज हम बात करेंगे कि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका रिज़ल्ट जो था वो disputed eligibility था। कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनका रिज़ल्ट Later On होता है। कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनका जो प्रीवियस जब एग्ज़ाम होते हैं वो उसमें एब्सेंट होते हैं। और कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जिनकी बड़े किसी वजह से जो प्रीवियस एग्ज़ाम नहीं दे पाते, या फिर जो उनका जो भी रिज़ल्ट निकलता है वो किसी वजह से जो विदहेल्ड रहता है, उनका रिज़ल्ट नहीं निकलता, उनकी जो मार्कशीट है वो नहीं आती। जैसे अभी अभी ये देख रहे हो कि आज पीछे से थर्ड सेमेस्टर अंडर ग्रेजुएशन का जो रिज़ल्ट निकला था उसमें कुछ स्टूडेंट्स के रिज़ल्ट डिस्प्यूटेड थे, R.L.O थे, तो उनकी नोटिफिकेशंस आ गई हैं, सेकंड नोटिफिकेशन भी आ गई है, थर्ड सेमेस्टर की भी, फिफ्थ सेमेस्टर की भी आ गई है। इसके अलावा कुछ पीजी के रिज़ल्ट निकले हैं जिसमें मैथमेटिक्स, इकोनॉमिक्स और अदर सोशोलॉजी के रिज़ल्ट निकले। तो आज हम जो बेसिक बात करना चाहते हैं वो उन स्टूडेंट्स की करना चाहते हैं जिनके रिज़ल्ट जो होते हैं वो विदहेल्ड हो जाते हैं, रुक जाते हैं। और ऐसी कंडीशन पे क्या होता है कि जब आपका रिज़ल्ट क्लियर हो जाता है, जब आपका R.L.O clear हो जाता है, DE clear हो जाता है, तो आपका फिर आगे examination form फिल करना होता है अगर आपका कोई सब्जेक्ट जो है रीपेयर हो। लेकिन उस कंडीशन में क्या होता है कि आपको जो examination form होता है वो university में जाके सबमिट करवाना पड़ता है। लेकिन अब कोरोना की वजह से बहुत जगह लॉकडाउन भी लगे हुए हैं और university भी जो पब्लिक dealing के लिए अभी नहीं खुली, वहाँ पे अभी वो पब्लिक बच्चों को नहीं अलो की कर रही university के अंदर आना। तो ऐसी कंडीशन वाले बच्चे अपना examination form कैसे फिल करेंगे, चाहे वो किसी भी कोर्स के हैं, ये नहीं कि अंडर ग्रेजुएशन, चाहे वो पोस्ट ग्रेजुएशन के हैं, B.Ed के हैं, इंजीनियरिंग के हैं, LLB के हैं, जो पिछले तीन महीने से जो कोरोना वायरस का लॉकडाउन चल रहा है उसमें अपना examination form नहीं फिल कर पाए, या इन फ्यूचर अगर आगे कोई university पब्लिक dealing के लिए नहीं ओपन होती तो वो वो बच्चे अपना फॉर्म कैसे फिल कर पाएंगे। बेसिकली ये होता है कि आजकल जितने भी examination form होते हैं वो सभी ऑनलाइन फिल होते हैं। लेकिन ऑनलाइन फिल किन बच्चों के होते हैं जिनका रिज़ल्ट बिल्कुल एकदम से साफ़ सुथरा आ गया होता है, जिनका रिज़ल्ट में कोई हर्डल नहीं होती, जिनके रिज़ल्ट में कोई disputed R.L.O कुछ नहीं होता, वो बच्चे। लेकिन जिन बच्चों का रिज़ल्ट डिस्प्यूटेड आ जाता है, जो बच्चे एब्सेंट हो जाते हैं, जो R.L.O हो जाते हैं, जब उनकी ये कंडीशन क्लियर होती है तो उनका ऑनलाइन फॉर्म नहीं आता, उनको खुद university में जाके हैंड रिटन फॉर्म जमा करवाना पड़ता है और वहाँ के बैंक में बैंक के काउंटर से फ़ी रिसिप्ट करनी पड़ती है। लेकिन अभी बंद है सब कुछ, तो उन स्टूडेंट के, के लिए university ने एक ऑनलाइन सर्विस शुरू की है और मैं उस चीज़ के बारे में बता देना चाहता हूँ आपको क्या करना है। सबसे पहले C O E J U dot com पे कंट्रोलर ऑफ द examination, ये jammu university की वेबसाइट है examination की, इसको ओपन करना है। ठीक है, आप चाहो तो अपने मोबाइल से भी ये फिल कर सकते हैं। आप यहाँ पे देखोगे, आप स्टार्टिंग में यहाँ पे आ रहा है ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ये pay online fee for any examination form which you have to be fill offline. ये ऑफलाइन पहले ऑप्शन पे चले जाना है। याद रखना ये उन्हीं बच्चों का है जिनके रिजल्ट विदहेल्ड होते हैं और जो examination form जिनको खुद हैंड रिटन university में जाके फिल करना। यहाँ पे जाते ही आपको यहाँ पे सबसे पहले यही लिखा गया है कि only for the candidate who are not filled manual examination form. Manually, याद रखना मैनुअली वर्ड टर्म यूज़ की हुई है कि जिन्होंने मैनुअली फिल करने थे फॉर्म वो नहीं कर पाए कोविड की वजह से, या आगे नहीं कर पाएंगे। ओके, यहाँ पे सारी कंडीशन लिखी है, आप पढ़ सकते हो। कुछ नहीं, इस कंडीशन में यही लिखा हुआ है कि फ़ीस आपको ऑनलाइन पे करने से पहले आपको कुछ एलिजिबिलिटी है, अगर वो आपकी ठीक है तो भर देना, अगर एक बार फ़ीस आपने पे कर दी तो आपको फिर से रिफ़ंड नहीं होने वाली। ठीक है, दूसरी कंडीशन में यह लिखा है कि जिन candidates के रिज़ल्ट डिस्प्यूटेड eligibility हैं या R.L.O हैं या Later On है, उनको पहले ये तीनों चीज़ें क्लियर करवानी होगी, फिर ही अपना examination form फिल करना, अदरवाइज़ आपका examination form जो है वो एक्सेप्टेड नहीं होगा। ये चीज़ मैं भी आपको हमेशा से कह रहा हूँ कि अगर D E R L O और अगर Later On result है तो पहले ये कंडीशन है, पहले जो ये चीज़ें हैं वो पूरी क्लियर करवाओ, फिर ही examination form फिल होगा। थर्ड कंडीशन में लिखा हुआ है कि आपने यहाँ पे ऑनलाइन फ़ी पे करनी है। ठीक है, ऑनलाइन फ़ी पे कर दोगे, लेकिन फिर भी आपको university में जाके मैन्युअली examination form भरना ही पड़ेगा। लेकिन वो कब भरना पड़ेगा? जब university ओपन हो जाएगी पब्लिक के लिए। ठीक है, ऐसे ही अभी ऑनलाइन क्यों फिल कर पा रहे कर रहे हैं, आपसे फ़ीस क्यों ले रहे हैं कि अगर इससे आपको लेट फ़ीस नहीं देनी पड़ेगी। सपोज़ आज जो नॉर्मल फ़ीस है उस फ़ीस में आप examination फ़ी पे कर दोगे, लेकिन अगर आपको कि university खुलेगी फिर जाके पे करेंगे तो तब तक अगर लेट फ़ीस होगी होगी तो आपको लेट फ़ीस ही पे करनी पड़ेगी। तो इसका ये एक बेनिफिट है कि आपको लेट फ़ीस से आप बच जाओगे। जहाँ ऐसा हो जाता है कि examination बंद हो गई हो, फॉर्म बंद करने, तो उन चीज़ों से बच जाओगे। तो लेकिन ये याद रखना कि अभी आपको एक reciept मिलेगी, reciept को संभाल के रखना है। बाद में जब university खुल जाएगी, university में जाना पड़ेगा, वो फॉर्म फिल करना पड़ेगा हैंड रिटन वाला, और उसके साथ ये reciept लगा के उनको सबमिट करवाना पड़ेगा जो भी आपकी सेक्शन होगी। बाकी जो अगर आपका किसी वजह से ट्रा, transaction फेलियर हो जाती है तो आप university को इससे मेल कर सकते हो, यहाँ पे सब कुछ बता सकते हो। अगर ये सारी कंडीशनें आपकी ओके हैं तो आप यहाँ पे जाके लिखोगे, अगर आपके ये सारे ओके यस, जैसे ही आप इन चीज़ों के यस करेंगे आप प्रोसीड फ्रॉम द नेक्स्ट।
ठीक है, आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगा, आपको अपना एक कोर्स सेलेक्ट करना है। कोर्स में किन किन बच्चे, बीएड के बच्चे, B Lib, B P Ed, B E, B L L B three five year, M P Ed, M B, M C, M Ed, P G, P G D M, P G D C M, U G और योगा, ये सारे बच्चे अभी अपना examination form जिन्होंने मैनुअली फिल करना था वो कर सकते हैं। जैसे सपोज कर आप अगर आप अंडर ग्रेजुएशन के हो तो यहाँ पे आपका अंडर ग्रेजुएशन आ जाएगा। आप सी बी एस सिस्टम के हो तो ये सी बी एस सिस्टम कौन सा सेमेस्टर है, फिफ्थ सेमेस्टर, ठीक है। फिफ्थ सेमेस्टर में आपको अपना रोल नंबर डालना है, ठीक है। यहाँ पे enter the previous roll number for U G and B Ed, अगर यू जी है तो यू जी का डालो। सपोज करो अगर आपका रोल नंबर 1 2 3 4 5 है, ठीक है। आपका सेशन कौन सा था जिस सेशन में examination दिया, अगर 2019 में अगर आपने दिया है, आपको अपना नेम डालना है। अदरवाइज जो भी नेम होगा, जैसे ये नेम डाल देते हैं, कोई रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, कोई भी रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दीजिए, जो भी आपका मार्कशीट के ऊपर रजिस्ट्रेशन नंबर लिख दिया होता है। आपका रिजल्ट का स्टेटस क्या था, आप रिपेयर थे, डीडी थे, R.L.O थे, वही की कंडीशन आ गई। अगर डीडी थे एंड R.L.O थे तो पहले D D E R L O clear होना चाहिए, ठीक है। सपोज करो हम रिपेयर फेलियर थे, यहाँ पे रिपेयर फेलियर आप कर देंगे, उसमें एक कोर्स एक सब्जेक्ट में रिपेयर हो या एक से ज़्यादा कोर्स में रिपेयर हो, I think more than one course, ठीक है। अगर मोर देन वन कोर्स में यहाँ पे आपको अपना एड्रेस डालना है, जो भी समवट आपका एड्रेस होगा वो आपको एड्रेस यहाँ पे डालना है। आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है, मोबाइल नंबर अपना ठीक करके डालना है, ठीक है। अगर ये पूरा फार्म एक बार कर लेना, इसके बाद क्लिक here to पे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको पहले ही एक ऑप्शन आके दिखाई देगा, examination फ़ी कर रहे हो, कैंडिडेट नेम, क्या कोर्स था, क्या सेमेस्टर था, कौन सा ईयर था, एड्रेस क्या था, मोबाइल क्या था, कितने कोर्स थे, और टोटल फीस यहाँ पे शो हो जाएगी। 1920 आपको पे करना है। जैसे 1920 पे आपका अगर पूरी ये कंडीशन सबकी ठीक है तो आप आगे जाके इस फीस को ऑनलाइन पे कर सकते हो थ्रू ऑनलाइन बैंकिंग या क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, जिससे भी करना चाहो वो कर सकते हो। यहाँ पे टोटल फीस, और जैसे ही आप फीस पे कर लोगे इसकी आपको रिसिप्ट मिल जाएगी। रिसिप्ट को संभाल के रखना है और बाद में जब university ओपन हो जाएगी तब जाके university में मैनुअल फार्म भरना है और उसमें हैंड रिटन फार्म जो फिल करना है और उसके साथ ही अपनी रिसिप्ट लगानी है, रिसिप्ट लगा के university में जमा करवाना है। तो जो भी स्टूडेंट, बाकी जो अदर स्टूडेंट हैं वो जिनके ऑनलाइन फिर हो गए वो उनको तो ऑनलाइन फार्म फिल करना है और ऑनलाइन फार्म फिल करने के बाद उनको नहीं सबमिट करवाना, ये एक चीज़ याद रखना। बाकी स्टूडेंट्स जिनके नॉर्मल रिजल्ट आए हुए हैं, जिनके ऑनलाइन फार्म आ रहे हैं, ऑनलाइन examination form जमा करवा रहे हैं, उनको कुछ नहीं करना, उनको just fees online form fill करके फ़ीस कटवा के अपने पास रिसिप्ट रखनी है, उन्हें कुछ नहीं जमा करवाना। जमा वही फार्म करवाएंगे जिनका डिस्प्यूटेड रिजल्ट है, R.L.O है, Later On है, एबसेंट है, ठीक है, जिनका मैन्युअली फार्म फिल होना है, जिनका ऑनलाइन फार्म नहीं आ रहा, ये उनके लिए है पोर्टल। ये वो सारे बच्चे ऐसी फीस पे करेंगे, ठीक है। Thank you.